हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है DrKtv पर। मैं हूं आपका दोस्त Dr.Kanhaiya, Bikaner Rajsthan से। दोस्तों आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बताने वाला हूं। दोस्तों आपने मेरे overthinking को कैसे स्टॉप करें वो वाले वीडियोस देखे, CBT वाले वीडियोस देखे। आज ये CBT के ऊपर फिफ्थ नंबर वीडियो है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये बताऊंगा कि ये जो overthinking जो चलती है, जो नेगेटिव थॉट्स की जो चेन चलती है, ट्रेन जो चलती है, इस ट्रेन के आगे जो इंजन जुड़ा हुआ होता है, जैसे ट्रेन को इंजन है, वो इंजन सारे डब्बों को खींचता है। इंजन अगर स्टार्ट है तो वो सारे डब्बे उसके पीछे पीछे चलते हैं, और इंजन अगर बंद हो जाए तो सारे डब्बे बंद हो जाते हैं। वैसे ही हमारे दिमाग के अंदर जो विचार चलते हैं, विचारों की जो ट्रेन चलती है, उस ट्रेन के अंदर एक dysfunctional thought होता है। वो जो dysfunctional thought है, उस डिसफंक्शनल थॉट्स को कैसे पहचाने और उस dysfunctional thought को अगर हम करेक्ट कर लें तो हम overthinking से हमेशा के लिए फ्री हो सकते हैं। हम नेगेटिव थिंकिंग की इस चेन से फ्री हो सकते हैं, हम दिमागी तौर पर फ्री हो सकते हैं, एकदम रिलैक्स्ड हो सकते हैं। जहां पर भी जाएंगे सिर्फ वहीं के थॉट्स ही हमारे दिमाग में आएंगे, बाकी कोई भी थॉट हमारे दिमाग में नहीं आएगा। दोस्तों अगर आप overthinking से परेशान हैं, नेगेटिव थिंकिंग से परेशान हैं, तो ये CBT का जो फिफ्थ वीडियो है, जो फिफ्थ पार्ट है, ये आपके लिए। चलिए मैं आपको बताता हूं ये dysfunctional thought कौन सा है। दोस्तों आज हम बात करेंगे mind reading के बारे में। मैं इस वीडियो के बारे में बताऊंगा कि mind reading होता क्या है। चलिए दोस्तों इसको पूरा डिटेल में डिस्कस करेंगे। उससे पहले मैं आपको एक एग्जाम्पल बता देता हूं और इस एग्जाम्पल के अंदर किस तरह से mind reading होती है और mind reading का एक्चुअल मतलब क्या है, फिर इसको करेक्ट करना है, कैसे करेक्ट करते हैं, इसके बारे में अपन इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। दोस्तों एग्जाम्पल के अंदर मैंने वही ए बी सी डी और ई लिखा है। ये CBT का ही परफॉर्मा है। आप लोगों ने मेरे अगर चार वीडियोस पहले देखे हैं तो उस वीडियोस के अंदर मैंने इस परफॉर्मा को यूज किया है। ये चार पॉइंट्स कौन से हैं? ए, एक्टिवेटिंग इवेंट, जिस वजह से दिमाग के अंदर थॉट्स की ट्रेन स्टार्ट होती है। जो बी है वो हमारा बिलीफ, जो dysfunctional thought जो हमारा है, जो बिलीफ वाला पार्ट है। उसके बाद जो सी, बिलीफ के बाद जो थॉट्स हमारे दिमाग के अंदर स्टार्ट होते हैं, उस थॉट्स के बाद में उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होते हैं, उसके हमारे बिहेवियरल कॉन्सिक्वेंसेस क्या है, उसके हमारे इमोशनल कॉन्सिक्वेंसेस क्या है, और उसका हमारी बॉडी के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ता है, हमारे फिजिक के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ता है, हमारे जो, अ, फिजिक्स के अंदर कौन से सिम्टम्स प्रोड्यूस होते हैं, कौन से लक्षण प्रोड्यूस होते हैं, ये है इसके कॉन्सिक्वेंसेस। और उसके बाद जो डी, जो ये डिस्प्यूट है, डिस्प्यूट का मतलब क्या है, जो dysfunctional thought है उस थॉट को करेक्ट करना। और लास्ट में ई, अगर हम dysfunctional thought को मोर रियलिस्टिक और एडेप्टिव वे में अगर करेक्ट कर लें तो उसका क्या इफेक्ट आता है। तो चलिए एग्जाम्पल ये है कि एक व्यक्ति है जिसको उसके सामने अगर कोई भी लोग बात कर रहे हो, चाहे घर में बात कर रहे हो, चाहे ऑफिस में बात कर रहे हो, ये एक्टिवेटिंग इवेंट है। उसके सामने अगर कोई भी दो लोग बात कर रहे हो, वो आपस में बात कर रहे हो, हंसते हुए बात कर रहे हो, तो उसके दिमाग में इस तरह के थॉट्स आने लग जाते हैं कि मुझे पता है कि वो लोग क्या बातें कर रहे हैं, मेरे बारे में हमेशा नेगेटिव टॉक्स ही कर रहे हैं, ये मुझे पता है कि ये मेरे बारे में ही बात करते रहते हैं और ये आ, मेरे बारे में हमेशा नेगेटिव टॉक्स ही करते रहते हैं। मैं चाहे इनके लिए कितना ही अच्छा क्यों ना कर दूं, इनकी नज़रों में हमेशा मैं गलत ही होऊंगा या मैं गलत ही होऊंगी, और हमेशा इनको तो कोई ना कोई मौका चाहिए मेरी बुराई करने की। तो वो कहीं पे भी लोगों को बात करते हुए देखते हैं, अगर वो अपने ऑफिस के अंदर काम कर रहा है, ऑफिस के अंदर अगर लोग आसपास के जो कलीग्स हैं, जो उसके नोन, वो अगर आपस में बात करते हुए दिख जाएं, जिस बात के अंदर उसको इंक्लूड नहीं किया जा रहा, वो सामने बैठा है, वो आपस में बात करे, तो उसके दिमाग में इस तरह के थॉट आने लग जाते हैं। घर पे भी जब उसके हस्बैंड अपनी जो उसकी जो सास है उससे बातें कर रहे हैं या उसकी मदर से कोई बात कर रहा है, तो उसके दिमाग में ये थॉट आने लग जाते हैं। उसको ऐसा लगता है कि जैसे ये लोग मेरे बारे में बात कर रहे हैं और मुझे पता है कि ये लोग मेरे बारे में क्या बात कर रहे हैं, ये हमेशा मेरे बारे में नेगेटिव बात करते रहते हैं, इनको तो बस मौका चाहिए मेरी बुराई करने का, ये इनके लिए मैं चाहे कितना ही अच्छा कर दूं, ये हमेशा मौका ढूंढता रहते हैं कि मेरी कहाँ पर ये बुराई कर सकते हैं, मेरे बारे में कहाँ गलत बोल सकते हैं। हमेशा इन लोगों के दिमाग में यही चलता रहता है। दोस्तों ये है बिलीफ वाला पार्ट, और जब भी ये बिलीफ वाला पार्ट आता है, ये थॉट्स दिमाग में आते हैं, तो इसके जो कॉन्सिक्वेंसेस है, इसके कॉन्सिक्वेंसेस सबसे पहले हम इमोशनल कॉन्सिक्वेंसेस की बात करते हैं कि क्या फील होता है। तो इमोशनल कॉन्सिक्वेंसेस क्या होते हैं, जब भी इस तरह के थॉट्स आते हैं तो फीलिंग के अंदर क्या आता है, बहुत ज्यादा गुस्सा आता है। अगर लोग इस तरह से उनके बारे में बात कर रहे हैं, लोग अगर हमारे बारे में लूज टॉक कर रहे हैं, खराब बात कर रहे हैं, ये हमारे दिमाग में आ रहा है, लोग बात कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं अलग बात है, ये हमारे दिमाग में आ रहा है कि they are talking about me, तो वहां पर बहुत ज्यादा उसको गुस्सा सा आता है, बहुत ज्यादा चिड़चिड़ापन सा फील होता है। और इस गुस्से, इस चिड़चिड़ेपन की वजह से उसका जो व्यवहार हो जाता है, वो दूसरे लोगों से बात नहीं करता, वो ऑफिस में अपने जो दूसरे कलीग्स हैं उनसे बात नहीं कर रहा, घर के अंदर जो हस्बैंड है उससे बात नहीं कर रहा, मुंह फुला के बैठा हुआ है या मुंह फैला के बैठी हुई है, और जो हस्बैंड है अगर मान लो उसको वाइफ को लेके इस तरह के थॉट्स आ रहे हैं तो वो उधर मुंह फुला के बैठा हुआ है। और जो थॉट्स की एक ट्रेन उसके दिमाग में चलने लग जाती है। जैसे ये dysfunctional thought आता है उसके बाद कंटिन्यूअस उसका दिमाग है उसके अंदर एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, तीसरे के बाद चौथा थॉट्स स्टार्ट हो जाते हैं। और ये जो थॉट्स स्टार्ट हो जाते हैं इसको overthinking बोलते हैं। थॉट्स की चेन जब स्टार्ट हो जाती है तो उसके इन हैंड जो वर्क है उस इन हैंड वर्क पर वो फोकस नहीं कर पाता, जिसके कारण उसकी जो वर्क प्रोडक्टिविटी है वो वर्क प्रोडक्टिविटी भी कम हो जाती है। वो प्रोजेक्ट्स टाइम पे पूरे नहीं कर पाता, असाइनमेंट्स टाइम पे पूरे नहीं कर पाता, घर के काम नहीं कर पाता, और याददाश्त के अंदर भी प्रॉब्लम हो जाती है, हमेशा गुमसुम से रहने लग जाता है, खोया खोया सा रहता है। और जो सिम्टम जो आता है उसके फिजिक जनरली अगर इस तरह की थॉट्स उसके दिमाग में आती है जिसकी वजह से उसको गुस्सा या चिड़चिड़ापन हो रहा हो, तो आसपास जो छोटी छोटी चीजें भी अगर कोई भी नॉइज है तो उससे भी उसको बहुत ज्यादा गुस्सा आने लग जाता है, कोई भी उसको अच्छा नहीं लगता।
और उसको हेडेक होने लग जाता है। हेडेक उसके बॉडी का सिम्टम है। तो दोस्तों यहां तक हमें समझ में आ गया कि एक्टिवेटिंग इवेंट, लोग बात कर रहे हैं, उसके बाद जो लोग मेरे बारे में ही बात कर रहे हैं और वो मुझे पसंद नहीं करते, वो हमेशा मेरे बारे में नेगेटिव टॉक्स करते रहते हैं, उनको तो बस मौका चाहिए मेरे बारे में लूज टॉक करने का। और इसके बाद जो कॉन्सिक्वेंसेज है वो हमने देखे कि इमोशनल कॉन्सिक्वेंसेज और साइकोलॉजिकल और फिजिकल कॉन्सिक्वेंसेज इसके क्या है। अब अपन बात करते हैं डिस्प्यूट की। तो दोस्तों यहाँ पर जो डिस्प्यूट है, डिस्प्यूट में क्या है कि यहाँ पर जो एक्टिवेटिंग इवेंट से रिलेटेड जो थॉट्स आ रहे हैं, इन थॉट्स का क्या प्रूफ है, इस बात का क्या प्रूफ है कि लोग जब आपस में खड़े होकर बात कर रहे होते हैं तो वो आप ही के बारे में बात कर रहे हैं। आपके ऑफिस में अगर कोई बात हो रही है तो उसमें हमेशा आपसे रिलेटेड टॉपिक ही डिस्कस किया जा रहा है और आपसे रिलेटेड कोई नेगेटिव टॉपिक डिस्कस किया जा रहा है। इस बात का क्या प्रूफ है? इस बात का कोई प्रूफ नहीं है। अच्छा, ऐसा भी तो हो सकता है ना कि वो लोग अपनी ही कोई बात कर रहे हो, कोई वो अपना पर्सनल टॉपिक डिस्कस कर रहे हो, इस चीज की भी तो पॉसिबिलिटी है। हाँ, इस चीज की भी पॉसिबिलिटी है। तो दोस्तों जो ये एक्टिवेटिंग इवेंट है, जो एक्टिवेटिंग इवेंट क्या है कि लोग आपस में बात कर रहे हैं, ऑफिस के अंदर बात कर रहे हैं और घर के अंदर बात कर रहे हैं, उस टाइम पर अगर दिमाग में ये थॉट आ जाए कि भाई ये आ, मेरे बारे में बात नहीं कर रहे, ये मेरे बारे में कोई लूज टॉक नहीं कर रहे, कोई नेगेटिव टॉक नहीं कर रहे, ये आपस में ही बात कर रहे हैं, ये कोई अपनी पर्सनल प्रॉब्लम डिस्कस कर रहे हैं, अगर इस तरह का थॉट अगर दिमाग में आ जाए तो उस समय हमें कैसा फील होगा? उस समय बहुत अच्छा फील होगा, गुस्सा भी नहीं आएगा, चिड़चिड़ापन भी नहीं होगा, किसी भी तरह की overthinking नहीं होगी, थॉट्स की ट्रेन स्टार्ट नहीं होगी, हेडेक भी नहीं होगा, वर्क के ऊपर फोकस भी बहुत अच्छा होगा, वर्क प्रोडक्टिविटी भी बहुत अच्छी होगी, असाइनमेंट भी बहुत टाइम पर पूरे होंगे। लेकिन ये थॉट उस एक्टिवेटिंग इवेंट के टाइम पर आना चाहिए। तो ये टाइम पर कैसे आएगा? ये दोस्तों टाइम पर तभी आएगा जब हम इसकी बार-बार प्रैक्टिस करें, जब हम इस सेट की बार-बार प्रैक्टिस करें। अगर मान लो हम पिछले एक साल से इस थॉट के साथ चल रहे हैं और हर दिन हमारे दिमाग में इस तरह का थॉट आया है, तो ये थॉट के जो नेगेटिव पैटर्न जो बने हुए हैं, मान लो एक थॉट पर एक पैटर्न बनता है तो एक साल में 365 पैटर्न बने हुए हैं, तो हमें भी इस चीज़ की प्रैक्टिस 365 बार करनी पड़ेगी और उससे भी ज़्यादा करनी पड़ेगी अगर हम चाहते हैं कि इस एक्टिवेटिंग इवेंट पर यही वाला थॉट आए कि वो अपनी बात कर रहे हैं, उनकी बात के अंदर मैं इंक्लूडेड नहीं हूं। तो दोस्तों यहां पर जो dysfunctional thought है वो कौन सा है, उसको पहचानना। यहां पर dysfunctional thought है mind reading. Mind reading का मतलब क्या है कि ये एज्यूम कर लेना कि लोग मेरे बारे में सोच रहे हैं, लोग मेरे बारे में बात कर रहे हैं, लोग मुझे पसंद नहीं कर रहे, लोगों के बीच में जो डिस्कशन का टॉपिक है वो मैं ही हूं, मेरी ही किसी नेगेटिविटी के बारे में बात कर रहे हैं, जबकि इसका हमारे पास कोई प्रूफ नहीं है, फिर भी इस तरह का थॉट रखना। दोस्तों अक्सर घर के अंदर जो आदमी है, जो औरतें हैं, या फिर ऑफिस के अंदर जो कलीग्स हैं, उनके बीच में हमारे दिमाग में अगर इस तरह के थॉट्स आ रहे हैं कि लोग मुझे पसंद नहीं करते या फिर वो मेरे बारे में ही नेगेटिव टॉक करते रहते हैं, कहीं पे भी बस उनको मौका मिलना चाहिए, दोस्तों ये mind reading के थॉट्स हैं।
अगर आप इस तरह के सेंटेंसेस बोलते हो कि भाई मुझे पता है कि वो मेरे बारे में क्या सोच रहे हैं, मुझे पता है वो हमेशा मेरे बारे में नेगेटिव बात करते रहते हैं, मुझे पता है कि उनको तो बस मौका मिलना चाहिए मेरी बुराई करने का, अच्छा वो तो हमेशा मेरे बारे में कुछ ना कुछ गलत ही बोलते रहते हैं और गलत ही बोल रहे हैं, मुझे पता है कि वो मेरे बारे में क्या बातें कर रहे हैं, वो मुझे पसंद नहीं करता, कोई भी मुझे पसंद नहीं करता। दोस्तों दरअसल ये जो dysfunctional thought है इसको mind reading बोलते हैं। हमें नहीं पता कि लोगों के दिमाग में हमसे रिलेटेड क्या चल रहा है, फिर भी हमें अप, जब हम अपनी तरफ से एज्यूम कर लेते हैं, जब हम अपनी तरफ से मान लेते हैं कि लोगों के दिमाग में जो चल रहा है वो जो मैं सोच रहा हूं वही एकदम सही है, मैं अगर ये सोच रहा हूं कि वो मेरे बारे में नेगेटिव बात कर रहे हैं ये एकदम सही है, तो ये दोस्तों एक dysfunctional thought है। यह एक dysfunctional thought है जिसको mind reading बोलते हैं। लोगों ने आके हमसे कुछ भी नहीं कहा, लोगों के बीच में डिस्कशन का टॉपिक हम नहीं है, फिर भी हम अपनी तरफ से जब एज्यूम कर लेते हैं कि they are talking about me, तो ये एक dysfunctional thought है और ये dysfunctional thought फिर आगे overthinking स्टार्ट कर देता है, ये थॉट्स की ट्रेन स्टार्ट कर देता है। ये वो इंजन है जो डब्बों के आगे जैसे जुड़ता है तो ये ट्रेन स्टार्ट हो जाती है। तो जो उसके बाद के जो सब्सिक्वेंट जो थॉट्स है, उसके बाद जो थॉट्स आने चाहिए वो सारे के सारे थॉट्स आने स्टार्ट हो जाते हैं। तो दोस्तों अगर आप इस तरह की mind reading करते हैं तो दोस्तों इस तरह की प्रैक्टिस कीजिए, CBT की घर पे प्रैक्टिस कीजिए और इस प्रैक्टिस से आप अपने इस mind reading वाले फिनोमिना को हटाइए। अपनी तरफ से एज्यूम्ड जो थॉट्स है उसको अप्लाई मत कीजिए, अपनी तरफ से किसी भी थॉट को अप्लाई मत कीजिए। ये मत लगाइए कि मुझे पता है लोग मेरे बारे में नेगेटिव बातें कर रहे हैं, नहीं मुझे कुछ भी नहीं पता, वो अपनी बातें कर रहे हैं, मुझे नहीं पता कि उनके बात करने के पीछे का कारण क्या है, हम लोगों को नहीं पता, तो हम अपनी तरफ से एज्यूम ना करें। तो दोस्तों इस मिस्टेक को सुधारने की कोशिश करें। ये एक दिन में नहीं सुधरेगी क्योंकि एक दिन में बनी नहीं है। जब एक दिन में बनी नहीं है तो एक दिन में सुधरेगी भी नहीं, तो हमें बहुत लंबे टाइम तक प्रैक्टिस करनी पड़ेगी अपने डे टू डे लाइफ में। सुबह से लेकर शाम तक जितने भी इवेंट्स हो रहे हैं उन इवेंट्स में जब भी हमारे दिमाग में इस तरह का mind reading से रिलेटेड कोई भी थॉट आता है दूसरों के बारे में, दूसरों के बिहेवियर को लेकर कोई भी ऐसा थॉट आता है जो mind reading से रिलेटेड है, उसी समय अपने आप को करेक्ट करें। दोस्तों इसी चीज को बोलते हैं सेल्फ कॉन्शियस, खुद के प्रति अवेयर होना, खुद के विचारों के प्रति जागरूक होना। तो अपने विचारों के प्रति जागरूक होइए, अपने प्रति अवेयर होइए, आपके दिमाग में कौन सा थॉट चल रहा है, कहीं ये mind reading से रिलेटेड थॉट तो नहीं चल रहा, तो उसको करेक्ट करें और अपने आप को overthinking से, अपने आप को नेगेटिव थिंकिंग से फ्री करिए, अपनी प्रोडक्टिविटी को बढ़ाइए, अपने इमोशंस को अच्छा कीजिए, खुद को अच्छा फील करवाइए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा।
नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। अगर आपको ये एक बार में समझ में नहीं आया तो इसको बार-बार देखिए, नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, मैं पूरी कोशिश करूंगा अगले वीडियो में और अच्छे से कुछ चीज़ों का एक्सप्लेन करने की। और इससे रिगार्डिंग अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। और दोस्तों, अब तक यदि आपने मेरे यूट्यूब चैनल DrKtv को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करें ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और साथ में घंटे का बटन दबाना ना भूलिएगा दोस्तों। और आप चाहें तो मुझे फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं, मेरा फेसबुक पेज है DrKtv या कन्हैया kachhawa नाम से आप सर्च कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।